अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएँगे ChanaChaat। इसे बनाने के लिए हमने चना को रात भर पहले ही रात भिगो कर रख दिया था और उसे अच्छे से सुबह वॉश करके कुकर में ट्रांसफ़र किया। उसमें एक गिलास पानी डाल दिया जिससे कि चने पूरी तरह से डूब जाएँ और नमक डालकर उसे तीन चार सीटी लगाकर उबलने दिया और उसके बाद उसका जितना एक्स्ट्रा पानी था उसे अच्छी तरह से गैस की फ्लेम हाई करके उसका पानी जला दिया। अब चना हमारा एक साइड रख दिया है। उसको ChanaChaat बनाने के लिए हमने कुछ मसालों का घोल बनाया जिसमें कुटी लाल मिर्च, चाट मसाला, ड्राई मैंगो पाउडर, कुटी धनिया पाउडर, हल्दी, नमक, ज़ीरे का पाउडर, ये सब डालकर उसे अच्छे से घोल बना लिया है। एक पैन में हमने ऑयल गरम किया। ऑयल जब गर्म हो गया उसमें ज़ीरा डाल दिया है। ज़ीरा जब क्रैकल हो जाएगा तब ये घोल डाल देंगे मसालों का और उसे अच्छी तरह से भूनेंगे। मसाला जब भुन जाएगा तो हमने ये जो चने उबाल कर रखे थे उसमें डाल देंगे और उसे लगातार अच्छे से हाई फ्लेम पर चला लेंगे। जब चना हमारा इस तरह तैयार हो जाएगा मसालों के साथ तब उसमें हमने बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटे हुए टमाटर, बारीक कटे हुए खीरा और ये आधा नींबू का रस इसमें अच्छी तरह से डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारी बिल्कुल स्ट्रेट स्टाइल वाली ChanaChaat बनकर तैयार है। इसे आप इफ्तार में बनाएं और अपना फीडबैक मुझे दें। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।